दो हजार पांच में में मंत्री पत्र पे नहीं था एक आरर पाटिल जी के साथ उनकी वीडियो वाइरल हुई थी ये सवाल आपने खड़ा किया हमने मुनीरा से संपत्ती लेने के बाद सलीम पतेल की वीडियो वाइरल हुई थी और सलीम पतेल ने उन सारे अकबार और चैनलों पे जिन लोगों ने दाउत से उसका कनेक्शन वताया था उन पे डिफेमेशन सूट फाइल किया था और पांच महिने पहले मैंने जानकरी लिए सनीव पतेल का देहन्त हो गया और सलीम पतेल ये मुनीरा का पावरफ अटर्मी था सरदार वली खान के बारे में उन्होंने कहा कि सजायाफ्त सा मुझरिम से आपने कोई लेंदेन किया है दो हजार पांच में वो कन्विक्टिड नहीं था जो वाच्मेन वहाँ पे था उनका लड़का था तीन सो मिटर पे साध बारा पे उसने अपना नाम चड़ा लिया था रेक्टिफिकेशन करने के लिए कोई कागज वो हमने उनको पैसा दिया था यह सच्चाई है लिकिन देवेंद्र जी ने हमें जो लड़ाई में लड़ रहा था या लड़ रहा हूँ जो NCB में निर्दोस लोगों को फसाने का हजारो करोड की उगाही करने का कहीं न कहीं देवेंद्र जी उसको डायवड करने का प्रयास कर रहे है और सिर्फ डायवड करने का नहीं उस अधिकारी को बचाने का प्रयास हो रहा है क्योंकि देवेंद्र जी के उस अधिकारी के पुराने संबन है 2008 में कोई अधिकारी नौकरी पे आता है और 14 साल से मुंबई शहर छोड़ता नहीं इसके पीछे क्या राज है देवेंद्र जी औरो को कह रहे हैं कि अंडर वर्ड कलेक्शन के लोग हैं ये लेकिन देवेंद्र जी हम आपसे पूछना चाहते हैं कि सारे अंडर वर्ड के लोग जो अंडर वर्ड कनेक्टेड लोग हैं जो बड़े बड़े क्रीमनल हैं आपने मुख्य मंत्री रहते हुए उन्हें सभी लोगों को जो सरकारी कमिशन है सरकारी बोर्ड है उसका देवेंद्र जी औरो को कह रहे हैं कि अंडर वर्ड कलेक्शन के लोग हैं ये तेवेंद्र जी हम आपसे पूछना चाहते हैं कि सारे अंडर वर्ड के लोग जो अंडर्वल कनेक्टेड लोग है जो बड़े-बड़े क्रीमनल है आपने मुख्य मंत्री रहते हुए उन्हें सभी लोगों को जो सरकारी कमिशन है सरकारी बोर्ड है उसका अध्यक्ष क्यों बनाया मुंत्रा यादो नाम का एक वेक्ती जो नाकपुर का खुखायत गुंड़ा है जिस पर हत्या से लेके सभी तरह के मामले दर्ज है जो आपका राजनेति सारे भय पैदा करने वाला आपका साथी है उस मुन्ना यादो को आपने कंस्ट्रेक्शन वर्कर बोर्ड का अध्यक्ष बनाया था कि नहीं क्या आपकी गंगा में मुन्ना यादो नहा के पवित्र हो गया था आपने हैदर आजम नाम के एक आपके नेता को मौला ना आजाद फाइनांस कर्पोरेशन का अध्यक्ष बनाया था कि नहीं क्या हैदर आजम बंगला देश के लोगों को मुंबई में बसाने का काम नहीं करता है क्या हैदर आजम की दुसरी पत्नी जो बंगला देशी है जिसकी जाँच मलाड पुली स्टेशन ने सुरू की 24 फरगना पुली स्थाने में कागज भेजे गए बंगल पुली स्टेशन ने भेजा कि यह जो भी बस सेटिफिक्रिट है जो भी कागजाद है यह फरजी है और मलाड पुली स्टेशन जब मुकदमा दर्ज कर रही थी थे मुख्य मंतरी के कारेले से फोन करके आपने वो मामला दबाने का काम किया के नहीं क्या आपके इसारे पे पूरे महरास्ट में उगाही का काम हो रहा था के नहीं मामला मुंबई का हो बिल्डरों के जमीनों का जगड़ा हो मामला थाना में जाके कंप्लेंड करके दर्ज करके वसूली की जाती थी के नहीं जाद है ये फरजी है और मलाट पुली स्टेशन जब मुकदमा दर्ज कर रही थी थे मुख्य मंत्री के कारेले से फोन करके आपने वो मामला दबाने का काम किया के नहीं क्या आपके इसारे पे पूरे महराष्ट में उगाही का काम हो रहा था के नहीं मामला मुंबई का हो बिल्डरों के जमीनों का जगड़ा हो मामला थाना में जाके कम्प्लेंट करके दर्ज करके वसूली की जाती थी के नहीं जमीन मालकों को पकड़के लाते थे और सारी जमीने अपने नाम पे लिखा ली जाती थी ये सच है के नहीं क्या आपके कारेकाल में विदेश से लोगों को फोन आते थे खुखायत गुंडे फोन करते थे और पुलीस वाले मामला सेटल कर देते थे के नहीं लेकिन समसे गंभीर आरोप में लगा रहा हूं देमेंद्र जी आप पे के जब आठ नमंबर 2016 को नोडवंदी हुई मोदी जी ने कहा के नोडवंदी इसलिए किया जा रहा है आतंगवद खत्म होगा काला धन खत्म होगा और एक बात मोदी जी ने कही थी कि बड़े पैमाने पे जाली नोडवंदी है उसे खतम करने के लिए हम नोडवंदी का काम कर रहे है जब नोडवंदी हो गई पुरे देश में जाली नोडवंदी चाहे पंजाब हो 2500 के जाली नोट पकड़े जाने लगे मद्धेपरदेश में जाली नोट पकड़े जाने लगे तामिलनाडू में जाली नोट पकड़े जाने लगे लेकिन चापे मारी की जिसमें 14 करोड 56 लाख रुपे के जाली नोट पकड़े गए और उस मामले को रफा दफा करने के लिए देवेंद्र जी ने उसमें मदद करने का काम किया 56 लाख रुपे BKC में 8 अक्तूबर 2017 साथियों जाली नोट का नेक्सस ISI पाकिस्तान दाहूद वाया बंगलादेश ये पूरी जाली नोट इस देश में खैलाई जाती है 8 अक्तूबर के चापे मारे में 14 करोड 56 लाख पकड़े गए मुंबई में एक ग्रिफ्तारी हुई पूना में एक जो ग्रिफ्तारी हुई इमरान आलम शेक पूना में ग्रिफ्तारी हुई वियाज शेक और एक नई मुंबई में भी उसमें ग्रिफ्तारी हुई थी लेकिन 14 करोड की 56 लाख की जप्ती को आठ लाख असी हजार रुपे बताकर मामला दबाया गया पाकिस्तान की जाली नोट भारत में चले मामला दर्ज हो और उसमें कुछ दिनों में जमानत हो जाती है मामला एनाये को नहीं दिया जाता नोट कहां से आ रही थी उसके अंतिम जाच कभी आगे नहीं बढ़ती क्यूंकि जो लोग ये सब जाली नोट का रैकेट चला रहे थे उन्हें गहीं न कहीं तातकालिन सरकार का संरक्षन था कहानी बनाई गई कि वो तो कॉंग्रेस का नेता है इस शहर में कभी भी वो कॉंग्रेस का नेता नहीं रहा खेल था कि पकड़ा जाये तो कॉंग्रेस पे बिल फाड़ दो और जो आलम शेक था इमरान आलम शेक यह माइनिर्टी कमिशन छे महने के बाद जिसको हाजी अरफाज शेक को चेर्मिन मनाया गया उसका यह छोटा भाई है हाजी अरफाज शेक जिसे देवेंद्र जी ने दल बदल कराके थाना में कमिशनर बैठाके कंप्लेंट पूरे महरास की कराके उगाई का दंदा करवाया और विदेश से खुखाये गुंडे फोन करके सेटेल्मेंट पुलीस वाले करते थे और यह सारा खेल आपके आशिरवास से महारास्त में चल रहा था आज तो इतना बता रहा हूँ आगे और बहुत सारी काली करतूते देवेंद्र जी के हैं में लोगों के सामने रखने रहें गा लियाज भाटी उनके साथ क्यों भूमता है दो पासपोर्ट के साथ अगर कोई अंडर वर्ड का आरूपी एरपोर्ट पे डिटेन हो जाए तो दो दिन में कैसे छूट जाता है परधार मंत्री के कारे करम में वी आईपी के पास कैसे बन जाते हैं जाली नोट का नेक्सिस चलता है जमानत हो जाती है पैसे कहां से आये कहां से उसका क्यों ने इन्वेस्टिक्जन किया जाता क्या है क्या है अधर आजम की बीवी का बंगला देश का मामला पुली स्टेशन में दर्ज है के नहीं क्या मुन्ना यादो ये खुखायत गुंडा है के नहीं हम तो सवाल देवेंद्री जी से पूछना चाहते हैं इसका जवाब आप दें अगर यह जूट है तो बताएं कि कि नमाम मुलिक मुन्ना यादों के बारे में जुट बोल रहा है रियाज भाटी फरार है मुन्ना यादों पे मुकद्वें हैं जाली नोट का मामला डियाराई का है जो एजन्सिया केंद्र की काम करती है उनसे हम सवाल खड़ा कर रहे हैं कि इसको फिर से देखो जाली नोट का नेक्सस पाकिस्तान से कैसे लिंक है यह भी देखना पड़ेगा जाली नोट का मामला था तो क्या ऐसा हो गया कि जमानत हो गई तुरंग क्या ऐसा था कि जांच आगे नहीं बढ़ी और जिसको पकड़ा था उसके भाई को आपने अलप संख्या का आयो का अधिक्ष क्यों बनाया और यह योगा योग है कि उस समय भी उस केस का जो इंचाज था वो भी समीर दावूद वानकेड़े ही था जी ते डियाराय मदे ही केस जाली होता है आयोक महरास का चेर्मेन मनाया था उसका यह छोटा भाई है देवेंद्र जी आप मुन्नायाद्रों को चेर्मेन बनाते हैं खुखायद गुंडे को बंगलादेशियों को इस शहर के अंदर आबाद करता है उसको आप माइनरिटी मौलाना आजाद फाइनांस कार्पोरेशन का चेर्मेन बनाते हैं जो जाली नोट का रैकट चलाता है कहीं छोटे मोटे कोई काट शाप लेकि कॉंग्रेस का नेता बना देता है रहता है किसी और पार्टी में काम आपके लिए करता है और बाद में आप उसे महरास के अल्ब संख्यक का अध्यक्ज बनाते हो पूरी तरह से आपने राजनीटी का क्रिमिनलाइजेशन किया हम आप से पूछना चाहते हैं कि रियाज भाटी कौन है 29 अक्तोबर को सहार एरपोर्ट पे जाली पासपोर्ट के साथ पकड़ा गया जिसके उपर दाओद इबराहीम सारे ग्याइंग के लोगों के साथ संबंद के सारी खबरे अकबारों में थी पूरा शहर जानता था कि रियाज भाटी कौन है दबल पासपोर्ट के साथ कोई व्यक्ति पकड़ लिया जाया और दो दिन में छूड जाता है इसके पीछे क्या खेलता रियाज भाटी लगातार आपके साथ सभी कारेकरमों में क्यों नजर आता था रियाज भाटी भारती जनता पार्टी के कारेकरमों में क्यों नजर आता था आपके डिनर टेबल पे क्यों नजर आता था हम देश के परधान मंत्री पे आरोप नहीं लगाना चाहते लेकिन देश के परधान मंत्री के कारेकरम में अगर कोई जाता है तो उसके लिए पूरी तरह से स्कैनिंग किये बिना किसी भी वेक्ति को पास नहीं इशू होता परधान मंत्री शहर में आये और रियाज भाटी ने उनके साथ भी तस्वीरे किचवाई क्या ऐसा कारण था बिना इस कूटनी के रियाज भाटी परधान मंत्री तक पहुंच गया देवेंदर जी आप मुख्य मंत्री रहते हुए इस महाराष्ट में आपने सारे क्रिम्नल लोगों को सरकारी पदो पर बिठाया जाली नोट का नेक्सेस आपने चलवाया आपने रियाज भाटिक के जरिये पूरी उगाही का काम किया आपने थान लियोती ये मामला डियाराय में हुआ था और मैं आपको बता दूँ कि जो 14 साल से वानकेड़े साहब जो मुंबई में लगातार पोस्टिंग रहे उनकी पोस्टिंग ज्वाइन कमिशनर इंटिलिजन्स रेवनु की एक जुलाई 17 को हुई और उस समय उनके ही पास ये डिपार्टमेंट था ये छापे मारी या जो भी कारवाई हुई थी डियाराय नीकी थी और केस को हलका करने के लिए यही अधिकारी के जरिये देवेंद्र जी ने सारी मदद की थी हाजी अरफात के भाई का मामला रफादफा करवाया था ये कोइंसिडन हो सकता है लेकिन एक ही अधिकारी जिसके उपर गंभीर मामले चल रहे हैं तो एसाइटी जांच कर रही है विजिलेंस की जांच हो रही है और उससे ध्यान बटकाने का खेल कहीं तो नहीं ये भी सवाल खड़े होता है जो मैं पूछना चाहता हूं कि किसी भी परधान मंत्री के कारेक्रम में पहुँचने के लिए पूरी तरह से स्टेट की इंटिलिजन्स एजेंसिया केंद्र की इंटिलिजन्स एजेंसिया उस वेक्ति का पूरा स्कूटनी करती है अगर जिसके उपर लगातार दावुद इबराहिम के संपर के मामले रहे हो और वो सीधे परधान मंत्री तक पहुँच जाए तो कहीं ना कहीं उसे किसी ना किसी का आशिरवात था जिसके कार में जितनी उगाई हो रही थी उसका भी वो कहीं ना कहीं एक उगाई के कारेकरम का हिस्सा था बहुत सारे मुकत में खुले हैं जिसमें रियाज भाटी आज फरार है हमारे साथ कोई फोटो नहीं आरती जनता पाटी के नेताओं के साथ फोटो है त्याचा बाप्तित का इतापास शुरू है त्याचे वर मी भास करू इचित नहीं कि अगर इस तरह से चीजे करूंगा तो लोग कि अगर इस तरह से चीजे करूंगा तो लोग कहेंगे कि नावब मलीक लोगों को पसा रहा है बता रहें देखते हैं कितनी इमांदरी से चीजें फिर शुरू होती है रियाज भाटी को लेके देखते हैं क्या सफाई आती है रियाज भाटी को लोबीस बताया जा रहा है और लगबख सारी पार्टियों के नेताओं के तो दो दिन में कैसे शुट जाता है सवाल यह है कि परधान मंत्री के कारेकरम में कैसे एक्सेस मिल जाती है तस्वीरे किसी के शादी में किसने उतार ली में यह नहीं कहतना चाहता किसी नेता के साथ उसकी तस्वीर है ये आरोप मेरा नहीं मेरा आरोप है कि दो पासपोर्ट जाली पासपोर्ट के साथ मुंबई एरपोर्ट पे पकड़ा गया एक कुकायद गुंडा दो दिन में जमानत हो गई एक कुकायद गुंडा जिसके उपर लगातार आरोप थे परधान मंत्री के कारिकरम के भीतर जो वी आईपी का पूरा अरेंजमेंट था उसमें कैसे पहुँचा फूरी तरह से देवेंद्री जी का संरक्षन उसको था में फोटो चा बाप्तित आरोप लावत नहीं बोगस पासफोर्ट चा जो केस है दोन दिवसर्ट कसा त्याला सोड़ने ताला पंत्र प्रधान यांचा सोबद इसकुटनी केले शिवाए कुनाला जाने ची परवनगी नस्ते यह त्याला एक्सेस देने वागे कौन होता है माजे प्रश्ट है जावाजनीक जीवनत लोकां चे वर फोटो लोका काडता है मुनना यादो है साजके समीती वर अद्धिक्ष होते के नहीं हाजी अरफात माइनियोटी कमिशन चा चेर्मेन होता के नहीं आजम हैदर है मौला ना आजाद फाइनेंस कारपोरेशन चे चेर्मेन होते के नहीं एका पदावर निम्नुक करत अस्ताना पुलिशन कड़ून रिपोर्ट मांगावनत येते के नहीं अस्ताना त्यानला संरक्षन देने साथी इनाम देने साथी या तीघनला बोर्ड अनी कमिशन चा चेर्मेन करनेत आला होता कमिशन चा चेर्मेन करनेत आला होता अस्ताना पुलिशन करनेत अस्ताना पुलिशन करनेत आला होता मला माइत नहीं प्यानला नंतर पक्षांतर करून अल्ष संख्यक आयोक्ता अध्विक्स करनेत आला मंजे लोग का यांचे सटी कामकरत होती है या चा तुम निश्चेत होते हैं नौप सर जिस प्रकार से कुछ ड्रक्स मामला हुआ है क्या यह प्रतीत होता है कि वसूली ड्रक्स मामला था क्योंकि इसमें बहुत सारे वाट्सव चैट जो सामने आये और लोगों के केपी गोस्वावी और प्रभाकर सैल के इसमें चैट में बस नजर आ रहा है कि पहले से टार्गेट दिये गए थे कुछ चेहरे पहले से दिये गए थे और इनको पहले से विशाना साधना था तो क्या यह वसूली ड्रक्स से कहेंगे तेरा लोगों को चिन्नित किया गया जो एक तीन तारीक की रात में जो डी जी प्रधान साहब है उन्होंने मीडिया के सामने कहा कि बारत की इतिहास में पहली बार मिट सी ऑपरेशन हम लोगों नहीं किया एक क्रूस पे छापे मारी हुई पंदरा दिन से हम तैयारी कर रहे थे और इस तरह की बाते कही गई सारे देश में उसको लेके खबरे चलने लेगी लेकिन हमने पहले छे तारीक को सवाल केपी गोसावी और मनीश भानुसाली पे उठाए थे हमने पहले कहा था कि उगाही का मामला है वाट्शब चैट के जरिये जो प्रभाकर कहे रहा है कि कुछ लोगों के प्री डिसाइडेट फोटो बाटे गए थे उन्हीं को पकड़न अगर रेड शिप पर डाली गई तो क्रूज को बिना पर्मीशन करने की परमीशन क्यों दी गई उस क्रूज में पूरी तरा से तलासी क्यों नहीं लेंगी कि यूँ टर्मिनस से ही लोगों को डिटेंड कर लिया गया क्यों आर्यान खान को किसके कहने पर वहां तक लाया ग डिसकाउंटेड रेट 18 करोर में डील क्यों हुई 50 लाग रुपे उठाए क्यों गए यह सारे सवाल हैं दोनों SIT के सामने सारे बयान है CCTV फुटेज है और CDR होगा Electronic Evidence भी उसमें है लेकिन कहीं ना कहीं लोगों को डराये जा रहा है कि आपने पैसा दिया आप भी मुकदमे बाजी में फस जाओगे मैं आज फिर कहता हूँ कि रेंसम मांगने वाला गुनेगार होता है